Subscribe कीजिए bvisitor चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप देख पाएं। गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम साहिल, आप देख रहे हैं bvisitor जानकारी, इसमें आपका फ़ायदा। जी हाँ, जानकारी इसमें आपका फ़ायदा। दोस्तों, तेलंगाना सरकार ने अनुसूचित जाति जनजाति की महिलाओं को, यानी कि जो S C, S T, B C, E B C caste से हैं, उन्हें एक योजना के तहत एक लाख रुपए की सहायता दी जा रही है। ये सहायता उन महिलाओं को और जो दुल्हन है, यानी कि जिनकी शादी होने वाली है, शादी करने के पश्चात वो अगर इस योजना के तहत अप्लाई करती हैं तो उन्हें एक लाख रुपए की सहायता इसमें दी जाने वाली है। अब ये लाभ उन्हें कैसे मिलेगा, यानी कि कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर पाएगा और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स इसमें चाहिए होंगे, वो सारी चीज़ें अब मैं आपको ऑनलाइन दिखाने वाला हूँ। आइए समझते हैं। दोस्तों, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है Kalyana Lakshmi shaadi mubarak, जैसे इस पर क्लिक करेंगे नई विंडो ओपन हो चुकी है। अब इसके बाद यहाँ पर लिखा है Kalyana Lakshmi Pathakam for S C, S T, B C और ई बी सी पर यहाँ देखेंगे तो एस सी के लिए दो लाख से कम इनकम होनी चाहिए, एस टी के लिए भी दो लाख से, और बी सी और ई बी सी में दो लाख से कम अर्बन के लिए और रूरल एरियाज के लिए डेढ़ लाख से कम इनकम होनी चाहिए। और रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ क्लिक करना होगा। और ऐसे ही शादी मुबारक अगर है, योजना, इसके लिए आप बेनिफिट ले रहे हैं तो इसमें इनकम दो लाख से कम होनी चाहिए। और रजिस्ट्रेशन करने के लिए दोनों ही सूरत में आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। आप इस फॉर्म पर पहुंच जाएंगे और इस यहाँ पर पहुंचने के बाद आपको देखिए ऊपर लिखा है Registration for Shaadi Mubarak, यहाँ पर आपको येस या नो पर क्लिक करना है। उसके बाद नेम डालना है, पर्स जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको मेंशन करनी है, एजुकेशन डिटेल्स डालनी है, phone number, Aadhaar card, father का नेम यहाँ पर डालना है, कास्ट आपको सिलेक्ट करनी है, फिर सब कास्ट सिलेक्ट करनी है, यहाँ पर मदर नेम डाल देना है। अगर डिसेबिलिटी है तो येस, नहीं तो नो करना है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, इनकम सर्टिफिकेट, जो इनकम सर्टिफिकेट आपके पास है उसकी डिटेल्स यहाँ पर डाल देनी है। जैसे ही आप यहाँ पर नंबर डालेंगे आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर भरनी होंगी। ऐसे ही परमानेंट एड्रेस, जहाँ कहीं भी आप परमानेंटली रह रहे हैं वहाँ का जो है डिटेल्स यहाँ पर डालनी है, विलेज और ऐसे ही मंडल, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको भर देनी है, पिन कोड। ऐसे ही अगर दोनों एड्रेस सेम ही है तो यहाँ टिक मार्क कर दीजिए, अगर सेम नहीं है, आप परमानेंटली कहीं और रहते हैं और प्रेजेंट में अभी कहीं और है, तो दोनों के एड्रेस यहाँ पर आपको ऐसे ही मेंशन कर देने होंगे। फिर ये सारा फिल करने के बाद ऑक्यूपेशन यहाँ पर डाल देना है कि आप प्रेजेंटली क्या काम करते हैं, बैंक की डिटेल्स यहाँ पर डाल देनी है जिस बैंक में आपको पेमेंट चाहिए, और उसके बाद यहाँ पर मदर अकाउंट डिटेल्स, मदर के अकाउंट डिटेल्स भी डाल देनी है। ये सब करने के बाद यहाँ आपको, आपको ब्राइड ग्रूम पर्टिकुलर्स, इसमें ब्राइड के बारे में डिटेल्स आने वाली हैं, सबसे पहले यहाँ पर name, date of birth, education जो भी उनकी स्टडीज़ है, रिलीजन, कास्ट और ऐसे ही फैमिली की इनकम, ऐसे ही सब कास्ट, प्रेजेंट ऑक्यूपेशन और उसके बाद है फादर नेम और एड्रेस। ये सब सारी चीज़ें जो आधार कार्ड नंबर है डालने के बाद यहाँ पर उनका एड्रेस, अगेन एड्रेस डालना है। फिर डिटेल ऑफ मैरिज की, जब डेट ऑफ मैरिज यानी कि जिस दिन शादी हुई वो, place of marriage, address of marriage place. फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हैं डॉक्यूमेंट्स जो आपको अपलोड करने हैं। सबसे पहले ब्राइड को अपनी फोटो यहाँ अपलोड करनी होगी, ब्राइड की एज प्रूफ सर्टिफिकेट यानी कि बर्थ सर्टिफिकेट आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं, scanned copy of Aadhaar card की कॉपी यहाँ अपलोड करनी है, फिर ब्राइड मदर्स की आधार कार्ड कॉपी भी डालनी है, ऐसे ही bride grooms scanned Aadhaar card copy यहाँ डालने हैं। उसके बाद है यहाँ पर देख सकते हैं आप mother scanned copy of bank, जो बैंक की पासबुक है उसकी, और ऐसे ही ब्राइड्स जो है स्कैंड कॉपी ऑफ पासबुक ये डाल देनी है। ये बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहिए होंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ये जो कैप्चा दिया गया है यहाँ पर आपको डाल देना है, फिर उसके बाद सबमिट कर देना है। इस तरीके से आप इस योजना के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ठीक इसी तरह से अगर आपको इसके लिए अप्लाई करना है तो इसका प्रोसीजर भी वही है। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करें, देखिए यहाँ पर उसका नाम आ चुका है। तो आप इन दोनों का फायदा लेना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग जो ये फॉर्म भर देने हैं। इस तरीके से आप अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दो, दो तीन चीज़ें ऐड हो जा-, हो जाएंगी, जो डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे वो आप यहाँ पर डाल देंगे। जैसे कि यहाँ पर बताया गया है पंचायत सेक्रेटरी अप्रूवल सर्टिफिकेट और is the marriage confirmation certificate, ये सब डाल देना है और इस तरह से आप अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों यही एक तरीका है अप्लाई करने का। और दूसरा, जब आप अप्लाई कर देंगे आफ्टर that आपको ये पता लगाना है कि ये मेरा जो मैंने योजना के लिए अप्लाई किया वो अप्रूव्ड हुआ है या नहीं। तो प्रिंट और स्टेटस यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर एडिट और अपलोड्स, यहाँ पर प्रिंट एंड स्टेटस पर यहाँ पर जाएंगे तो यू आई डी डालकर, फोन नंबर डालकर आप क्या डिटेल्स ले लेंगे और प्रिंट कर लेंगे और देखते रहेंगे। यहाँ पर जब कभी भी अप्रूव्ड होगा तो वो प्रिंट होकर आपको दिखाई भी देगा। एज वेल अगर आपको कुछ गलती हो गई है, कुछ एडिट करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर आपको एडिट अपलोड्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर मैरिज आईडी और फोन नंबर डालकर आप उसको एडिट भी कर सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको किसी भी योजना के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप उसका नाम लिख सकते हैं। और अगर आपको डेली गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट चाहिए तो आप मेरे चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में जा सकते हैं। मैं वहां पर डेली गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट डाल रहा हूं। साथ में देश के हर राज्य की योजना मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में अगर आप जाएंगे तो आप वहां पर देखेंगे सारे राज्यों की यानी कि स्टेट्स की प्लेलिस्टें आपको मिलेंगी, जिससे आप हर योजना का फ़ायदा ले पाएंगे। और संडे को छः बजे मैं लाइव आता हूं, तो आप वहां आकर अपने क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो के बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि नए वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत।